जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप पंचाक्षरी मंत्र का जाप एक घंटा सुबह और एक घंटा शाम को करते हैं तो इसका क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ता है और ये मंत्र सिद्ध होता है या नहीं होता है और इस मंत्र का जाप करने से आपके काम बनते हैं या नहीं बनते हैं, तो इसी विषय पे मैं आज आपको जानकारी दूंगा। तो देखिए दोस्तों, पंचाक्षरी मंत्र नमः शिवाय को कहा जाता है और षडाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय को कहा जाता है। विशेष रूप से इन दो मंत्रों का ही जाप किया जाता है। या तो साधक भक्त लोग नमः शिवाय का जाप करते हैं या फिर ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं। ये मंत्र भगवान शिव का मंत्र है। इस मंत्र का जाप करने से भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है, उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है और भगवान शिव की सिद्धि भी इस मंत्र से प्राप्त होती है। अगर आप लोग ये चाहते हैं कि हम भगवान शिव के साक्षात दर्शन करें तो इस मंत्र का जाप आप कर सकते हैं, लेकिन आपको इस मंत्र का जाप करना पड़ेगा, सभी नियमों के साथ में करना पड़ेगा, तो आपको भगवान शिव के दर्शन प्राप्त हो जाएंगे। उसके लिए कठिन साधना आपको करनी पड़ेगी। यम नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, इन सभी अवस्थाओं को पूर्ण करना पड़ेगा, ब्रह्मचर्य में रहना पड़ेगा, तब जा कर के आपको भगवान शंकर का साक्षात्कार होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आप कुछ भी नहीं करना चाहते, सिर्फ आपका एक नियम है कि हाँ हमें एक घंटा सुबह जाप करना है, एक घंटा शाम को जाप करना है, बाकी आपकी कोई विशेष इच्छा नहीं है, आप बस इतना चाहते हैं कि हाँ भगवान शिव की हमारे ऊपर कृपा रहे और हमारे समस्त कार्य बनते रहें, हमारा कोई काम ना रुके, हमारे काम में कोई बाधा ना आए, हमारे घर में कोई भूत प्रेत ऊपरी बाधा ना हो, हमारा कार्य आगे बढ़ता रहे। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप ओम नमः शिवाय का जाप सुबह और शाम में करते हैं, एक घंटा अगर आप मंत्र का जाप कर रहे हैं तो एक घंटे में कम से कम आपकी ग्यारह माला से लेकर के सोलह सत्रह माला आराम से हो जाएंगी। इससे ज़्यादा भी कई लोग कर सकते हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपकी स्पीड कैसी है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि मंत्र की स्पीड हमेशा मध्यम रखनी चाहिए, ना तो बहुत धीमी गति से मंत्र का जाप करना चाहिए, ना ही बहुत तेज़ी के साथ में मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र का जाप एक मध्यम गति में करना चाहिए, जैसी आपकी स्पीड है, एक नॉर्मल स्पीड, एक सामान्य स्पीड, उसी स्पीड में मंत्र का जाप करना ज़्यादा श्रेष्ठ रहता है, उसी स्पीड में मंत्र हमें ज़्यादा फलित होता है।
तो मैं आपको बता दूँ, देखिए, पंचाक्षरी मंत्र का जब जाप किया जाता है तो इससे क्या होता है कि भगवान शिव की जो ऊर्जा है वो हमको प्राप्त होनी शुरू हो जाती है। यानी कि शिव तत्व शिव तत्व की प्राप्ति, शिव ऊर्जा की प्राप्ति, जो इस ब्रह्मांड के स्वामी है, ब्रह्मांड के रक्षक है, ब्रह्मांड के पालन करता है, उनकी कृपा, उनका आशीर्वाद, उनकी दिव्य ऊर्जा हमारे पास आनी शुरू हो जाती है। और धीरे धीरे करके हमारे जीवन में जितने भी नकारात्मकता है, नेगेटिविटी है, वो सभी दूर होनी शुरू हो जाती है। धीरे धीरे करके आपके अंदर की नेगेटिविटी, आपके अंदर की नकारात्मकता, अगर आपके घर में भी कोई नेगेटिविटी है, कोई भूत प्रेत बाधा है, तो वो सभी शक्तियाँ नष्ट होनी शुरू हो जाती हैं जब आपके घर में और आपके शरीर में शिव की ऊर्जा आनी शुरू हो जाती है। भगवान शिव भूतों के नाथ हैं, इसलिए उन्हें भूतनाथ भी कहा जाता है। और भूत प्रेत गण, ये सब, ये सभी भगवान शिव के गण हैं, उनके सेवक हैं। तो जब आप भगवान शिव की पूजा करनी शुरू कर देते हो तो भूत प्रेत भी आपका कुछ नहीं करते, बल्कि भूत प्रेत भी आपके सेवक बन जाते हैं, आपके रक्षक बन जाते हैं और आपके कार्यों को सिद्ध करने के लिए वो सदैव तत्पर रहते हैं, क्योंकि आप भगवान शिव की उपासना कर रहे हो और भूत प्रेत भगवान शिव के सेवक ही हैं। तो जब आप शिव की, शिव का पूजन करेंगे, शिव की उपासना करेंगे, तो भूत प्रेत भी आपके सहायक बन जाएँगे, आपके मित्र बन जाएँगे और आपकी रक्षा भी करेंगे। इसी के साथ में मैं आज आपको आगे बता दूँ कि देखिए, जब भी हम किसी भी मंत्र का जप करते हैं तो धीरे-धीरे करके मंत्र की ऊर्जा हमारे शरीर में समाहित होनी शुरू हो जाती है, हमारे चक्रों में समाहित होनी शुरू हो जाती है। हमारी आत्मा, हमारी जो आत्मा का तेज है और आत्मा का ओज है, वो बढ़ना शुरू हो जाता है। जब धीरे, लेकिन ये सभी चीज़ धीरे-धीरे करके होती है दोस्तों, एकदम से कुछ भी नहीं होता कि आपने सिर्फ एक महीने मंत्र का जाप किया और आप तेजस्वी बन गए, आप ओजस्वी बन गए। इसमें समय लगता है। देखिए, सिर्फ मंत्र का जाप ही नहीं, आप दुनिया का कोई भी कार्य करेंगे, उस कार्य में आपको महारत हासिल करने के लिए आपको समय लगेगा। मान लीजिए आप जिम जाते हैं बॉडी बनाने के लिए, लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि आपने एक महीने जिम करी और आपकी बॉडी बन गई। वहाँ भी आपको एक साल, दो साल, पाँच साल आपको लगाने पड़ते हैं, तब जा कर के आपकी बॉडी एक अलग ही शेप में आती है। तो इसी प्रकार से मंत्र का जाप भी जब हम करना शुरू करते हैं तो धीरे-धीरे करके हमारी सारी नेगेटिविटी, नकारात्मक ऊर्जा, भूत प्रेत की बाधा, हमारे काम में आ रही बाधाएँ दूर होती है। हमारे समस्त पूर्व जन्मों के जो संस्कार हैं वो सभी कटते हैं। हमने जो भी पाप किए हैं, जो भी बुरे कर्म किए हैं, उन सभी का नाश होता है। तब जा कर के मंत्र की ऊर्जा हमारे शरीर में ठहरनी शुरू होती है और हमारी जो हमारी जो कुंडलिनी शक्ति है वो भी जागृत होनी शुरू होती है। तो धीरे-धीरे करके ये चीज़ें आगे बढ़ती हैं, आगे बढ़ती हैं तो हमें क्या होता है कि हमें सपने में संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं। सपने में आपको भगवान शिव का दर्शन होना शुरू हो जाता है। भगवान शिव से संबंधित जो भी चीज़ें हैं, जैसे कि नंदी, भगवान शिव के सेवक हैं, भगवान शिव के गण, भूत, प्रेत, ये सभी आपको दिखने शुरू हो जाते हैं सपने में। भगवान शिव का मंदिर आपको दिखना शुरू हो जाता है, शिवलिंग आपको दिखना शुरू हो जाता है। भगवान शिव के सेवक यानी कि नागराज, इनके दर्शन होने आपको शुरू हो जाते हैं। तो ये सभी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ती जाती हैं और आपकी धीरे धीरे करके मंत्र जाप आपका बढ़ता जाएगा, आपके अंदर ऊर्जा बढ़ती जाएगी, आपके अंदर सिद्धि आनी शुरू हो जाएगी। पंचाक्षरी मंत्र एक ऐसा मंत्र है जो ब्रह्मांड की समस्त शक्तियों को आपके लिए सिद्ध कर सकता है, समस्त सिद्धियों को आपको प्रदान कर सकता है। जैसे कि हमारी जो अष्ट सिद्धियों का जो विधान बताया गया है शास्त्रों में, वो अष्ट सिद्धियाँ भी आपको पंचाक्षरी मंत्र के द्वारा प्राप्त की जा सकती हैं। भगवान परशुराम जो कि भगवान शिव के ही उपासक हैं, शिव के ही भक्त हैं, इसी मंत्र का जाप करके उन्होंने महान दिव्य सिद्धियाँ अर्जित करी। और आज आप लोग, आप सभी लोग जानते हैं कि भगवान परशुराम जो कि चिरंजीवियों में आते हैं, जो आज भी विद्यमान है, कल भी विद्यमान थे और आगे भी विद्यमान रहेंगे। तो ओम नमः शिवाय बहुत शक्तिशाली मंत्र है। आपके, मैं आपको ज़्यादा बड़ी बात नहीं बोल रहा, लेकिन अगर आपने इस मंत्र की छोटी मोटी सिद्धि भी प्राप्त कर ली लगातार जाप करते करते, देखिए जब आप लगातार किसी भी मंत्र का जाप करते हैं तो वो मंत्र सिद्ध हो जाता है। जपात सिद्धि ही जपात सिद्धि ही जपात सिद्धि न संशयः। फिर चाहे वो पंचाक्षरी मंत्र हो, चाहे वो नवार्ण मंत्र हो, चाहे वो अष्टाक्षर मंत्र हो, चाहे वो द्वादशाक्षर मंत्र हो, चाहे वो गायत्री मंत्र हो, चाहे वो महामृत्युंजय मंत्र हो, मंत्र का जप, मंत्र तभी सिद्ध होता है जब मंत्र का जप किया जाता है। तो जपते जपते मंत्र सिद्ध हो जाएगा और जब मंत्र सिद्ध हो जाएगा तो समझो कि देवता सिद्ध हो गया, क्योंकि देवी देवताओं का शाब्दिक स्वरूप ही मंत्र होते हैं। तो मंत्र सिद्धि समझो देवता सिद्धि। अब मैं आपको बताऊँ कि जब आपको मंत्र सिद्धि प्राप्त हो जाती है तो आपको क्या-क्या दिव्य घटनाएँ आपके साथ में घटती हैं। देखिए, किसी भी चीज़ के बारे में बारे में पूर्वाभास आपको होना शुरू हो जाता है। आपको हमेशा ऐसा महसूस होगा कि कोई दिव्य शक्ति आपके पास में मौजूद है जो आपको जानकारी देती रहेगी। ऐसा तो नहीं है कि वो दिव्य शक्ति आपसे एकदम फेस टू फेस आकर के बात करेगी। ऐसी चीज़ें तो बहुत ही बिरले साधकों के साथ में होता है और उनके साथ में होता है जो कि एकांत में जाकर के साधना करते हैं, गुप्त रूप से साधनाएँ करते हैं, उनको देवी देवताओं का साक्षात स्वरूप देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप घरों में साधनाएँ करेंगे तो दिव्य शक्ति अदृश्य रूप से आपके साथ में रहेगी और आपको जानकारी देती रहेगी, पूर्वाभास आपको होता रहेगा। कुछ गलत होने वाला होगा उसका पूर्वाभास आपको हो जाएगा, कुछ अच्छा होने वाला होगा उसका पूर्वाभास आपको हो जाएगा। आप के पास कोई व्यक्ति आया, कोई परेशान है, मुसीबत में है, आपको पता चल जाएगा कि यार ये किस मुसीबत में है, आपको उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो इस तरह की शक्तियाँ, इस तरह की सिद्धियाँ भक्तों को, साधकों को प्राप्त हो जाती है। लेकिन नियमित रूप से जाप करिए, एक घंटा सुबह, एक घंटा शाम को, ग्यारह माला करिए, सुबह ग्यारह माला शाम को, तो भी मंत्र सिद्ध होता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी मंत्र का अनुष्ठान करेंगे तभी वो मंत्र सिद्ध होगा, नहीं। आप अगर नियम से किसी भी मंत्र का जाप कर रहे हैं और आपने लगातार दो तीन साल किसी मंत्र का जाप कर लिया तो आप समझ लेना कि आपका वो मंत्र सिद्ध हो गया है। क्योंकि दो तीन साल में अगर आपने रोज़ की ग्यारह माला करी और आप खुद जोड़िए, एक साल में बारह महीने होते हैं, बारह महीने में आपने हर दिन ग्यारह माला करी और एक महीने में तीस दिन होते हैं, तो आपने कितना जाप कर लिया? तो वो जाप गया कहाँ? वो जाप कहाँ गया? वो कहीं ना कहीं तो गया है, कहीं नहीं गया वो जाप, आपके अंदर ही गया है वो जाप, और उस जाप ने आपको सिद्ध बना दिया है। तो ये चीज़ है, क्योंकि देखिए ये एक सूक्ष्म चीज़ें हैं जो हमको डायरेक्टली, अब कोई ऐसा तो नहीं कि कोई व्यक्ति आपको आकर के बोलेगा हाँ भाई तुझे सिद्धि प्राप्त हो गई, नहीं, आपको खुद ब खुद अनुभव करना पड़ेगा, खुद ब खुद आपको महसूस करना पड़ेगा। जब आपके साथ में, मैं आपको एक सीधी सी चीज़ बताता हूँ, जब आपके साथ में, जब आपके साथ में दिव्य घटनाएँ घटनी शुरू हो जाए ना, जैसे कि आपको एक अलग ही अनुभव होना शुरू हो जाए जो एक सामान्य लोगों को नहीं होता, तो समझ जाना कि आपको मंत्र सिद्धि प्राप्त हो रही है या हो चुकी है, या आप साधना के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं। ये सबसे बड़ा संकेत है, ये सबसे बड़ा लक्षण है। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। आशा करता हूँ दोस्तों जो जानकारी मैंने आपको दी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। मिलूंगा आप सभी से अगले वीडियो में। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। जय माता रानी की।